नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जिस तरीके से दिल्ली में DTC बसों को लेकर के घोटाले का नया मामला सामने आया है, तो इसको लेकर के अब BJP लगातार aam aadmi party पर हमलावर है और इसको लेकर के आज गौरव भाटिया ने सीधे तौर पर यह कह दिया कि Arvind Kejriwal जहां-जहां होते हैं वहां-वहां भ्रष्टाचार होता है। Arvind Kejriwal और भ्रष्टाचार एक दूसरे के पर्याय शब्द है। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि उन्हें मुख्यमंत्री पद में रहने का कोई अधिकार नहीं है, उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए। आपको बता दें कि आज दिल्ली में BJP के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था और इस दौरान जम करके aam aadmi party और Arvind Kejriwal पर हमला बोला गया। उनके साथ बता दें कि जहां गौरव भाटिया मौजूद थे तो वहीं adesh gupta भी मौजूद थे और इस दौरान तमाम लोगों ने जम करके DTC बसों में हुए घोटाले को लेकर के Arvind Kejriwal की सरकार को घेरा है। बता दें दिल्ली में कथित DTC bus घोटाले को लेकर अब भाजपा Arvind Kejriwal की सरकार पर हमलावर हो गई है। BJP की ओर से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal पर सीधा हमला किया गया। BJP ने साफ तौर पर कहा है कि Arvind Kejriwal और भ्रष्टाचार एक दूसरे के पर्याय शब्द बन चुके हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में BJP नेता गौरव भाटिया ने कहा कि आप कट्टर ईमानदार होने का दावा कैसे कर सकते हैं, लोग समझ गए हैं कि आप कट्टर भ्रष्ट हैं। DTC बसों की खरीद में अनियमितताओं पर भाजपा नेता ने यह दावा किया है कि दिल्ली में kejriwal सरकार के दोस्त टेंडर तैयार करते हैं। BJP ने यह भी दावा किया है कि जहां-जहां kejriwal है वहां-वहां भ्रष्टाचार हुआ है। उन्होंने सवाल करते हुए kejriwal से पूछा कि खुद को कानून से ऊपर कैसे समझ सकते हैं। आपको बता दें कि BJP का दावा है कि kejriwal लगातार सत्येंद्र जैन को कट्टर ईमानदार बताते रहे हैं, लेकिन सत्येंद्र जैन पिछले तीन महीने से गिरफ्तार है। BJP प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि Arvind Kejriwal जो भी करते हैं एक कंसल्टेंट जरूर बना देते हैं और इस कंसल्टेंट के जरिए कैसे वसूली का रुपया, ये काला धन, गुलाबी गड्डियां Arvind Kejriwal तक पहुंचाई जाए और भ्रष्टाचार पूरा हो जाए, यही इनका काम है। साथ ही उन्होंने कहा कि kejriwal जी का मुख्य मुद्दा है मुद्दा दो और सही काम को लटका दो, लेकिन आप अगर लटकना जानते हो तो जनता भी झटका देना जानती है। गौरव भाटिया ने साफ तौर पर कहा कि Arvind Kejriwal को मुख्यमंत्री बने रहने का कोई अधिकार नहीं है। वहीं दिल्ली BJP अध्यक्ष adesh gupta ने भी पूरे मामले को लेकर kejriwal सरकार पर निशाना साधा है। आपको बता दें कि adesh gupta ने कहा कि Arvind Kejriwal जी की सरकार स्वराज से शराब और फिर शराब से भ्रष्टाचार के सफर में इतनी डूब चुकी है कि वो जो भी काम करते हैं, जो भी खरीद फरोख्त होती है, बिना भ्रष्टाचार के हो ही नहीं सकती। वहीं BJP नेता विजेंद्र गुप्ता ने कहा कि दिल्ली में 1000 बसों का टेंडर होता है तो वो टेंडर में बहुत सारी अनियमितताएं होती हैं। बसों की खरीद में अपनी चहेती कंपनी को फेवर करने के लिए टेंडर के नियमों का उल्लंघन किया जाता है। सीवीसी की गाइडलाइंस की धज्जियां उड़ाकर टेंडर दिया जाता है। इसी के साथ ही बता दें, BJP नेता हरीश खुराना ने कहा कि कहते हैं बस ऑर्डर ही नहीं की तो घोटाला किस बात का। Arvind Kejriwal, आपने तो वर्क ऑर्डर भी कर दिया था, ये तो BJP ने चोरी पकड़ ली तो अब कह रहे हैं कि हम तो ईमानदार हैं, पैसे का लेन देन हो चुका था, ये तो कंप्लेंट की वजह से ऑर्डर रोकना पड़ा। गजब लॉजिक देते हैं। इसी के साथ ही उन्होंने डॉक्यूमेंट्स के फोटो भी शेयर किए हैं। इसी के साथ ही इस दौरान गौरव भाटिया ने Arvind Kejriwal से मुख्यमंत्री पद से हटने की मांग करते हुए कहा कि भ्रष्टाचार में लिप्त मुख्यमंत्री को अपने पद पर रहने का कोई हक नहीं है। इसके अलावा गौरव भाटिया के साथ adesh gupta भी मौजूद थे। उन्होंने कहा कि Arvind Kejriwal और इनकी पार्टी के जब से घोटाले खुलने लगे हैं तब से ये घबराने लगे हैं। गौरव भाटिया ने यह भी कहा कि सरकार का कोई भी मंत्रालय उठाकर देख लो, उसमें भ्रष्टाचार ही मिलता है। बता दें, दिल्ली परिवहन निगम द्वारा 1000 लो फ्लोर बसों की खरीद में कथित अनियमितताओं के मामले में एलजी सचिवालय को मिली शिकायत को CBI को भेजने के मुख्य सचिव के प्रस्ताव को उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने मंजूरी दी है। गौरतलब है कि इस साल जून में सक्सेना को संबोधित एक शिकायत में यह दावा किया गया था कि दिल्ली परिवहन निगम यानी कि DTC द्वारा बसों की निविदा और खरीद के लिए समिति के अध्यक्ष के रूप में परिवहन मंत्री की नियुक्ति पूर्ण नियोजित तरीके से की गई थी। इन शिकायत में यह भी आरोप लगाया गया था कि इस निविदा के लिए बोली प्रबंधन सलाहकार के रूप में डीआईएमटीएस की नियुक्ति गलत कामों को सुविधाजनक बनाने के उद्देश्य से की गई थी। आपको बता दें कि आज जम करके BJP की ओर से हमला किया गया है aam aadmi party पर और इसी के साथ ही Arvind Kejriwal को ये तक कह दिया गया है कि उनके मंत्री और उनका विभाग जो है लगातार नई नई भ्रष्टाचार के परत उनके खुलते हुए नजर आ रहे हैं और वो इस पर दोषी भी पाए जा रहे हैं और इस वजह से उन्हें सीएम की कुर्सी पर बैठने का कोई हक नहीं है, सीएम का पद संभालने का कोई हक नहीं बनता। आपको बता दें कि जहां गौरव भाटिया ने जमकर के aam aadmi party पर हमला बोला, तो इसी के साथ ही तमाम BJP नेताओं ने जम करके DTC घोटाले मामले में बोला है। परवेज सिंह साहिब ने भी इस मामले पर बोलते हुए कहा कि कैसे Arvind Kejriwal लगातार भ्रष्टाचार को अंजाम दे रहे हैं, तो वहीं BJP के प्रदेश अध्यक्ष adesh gupta ने भी जम करके Arvind Kejriwal पर निशाना साधा और उन्होंने कहा कि कैसे स्वराज से शराब तक का सफर Arvind Kejriwal ने तय किया है। नए नए भ्रष्टाचार की परत Arvind Kejriwal की खुलती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि लगातार Arvind Kejriwal को लेकर के और उनके मंत्रियों को लेकर के भ्रष्टाचार के मामले सामने आ रहे हैं। जहां सत्येंद्र जैन पर आरोप लगाया गया, ईडी की गिरफ्त में है वो, तो इस वक्त Manish Sisodia पर भी लगातार CBI जांच कर रही है। शराब घोटाले को लेकर के नई आबकारी नीति जो दिल्ली में लागू की गई थी, इस मामले में यह जांच हो रही है और इसको लेकर के Manish Sisodia भी CBI की रडार पर हैं। CBI ने उनके घर पर भी छापेमारी की थी। अब इन सब के बीच में जहां दिल्ली के एजुकेशन मॉडल को भी लेकर के बातें सामने आई कि कैसे कमरे बनवाने के नाम पर धांधली की गई थी, कितने कितने लाख रुपए इसमें खर्च किए गए थे, ये मामला सामने आया। तो इसी के साथ ही मोहल्ला क्लिनिक के नाम पर कैसे लोगों को गुमराह किया गया और इसमें भ्रष्टाचार को अंजाम दिया गया, ये भी पोल सबके सामने उजागर हुई। इसी के साथ ही कैसे लगातार Arvind Kejriwal जो वादे किए हैं उन्होंने 2013-14 में, वो वादे अभी तक पूरे नहीं हुए हैं। इस बात की भी परत दिल्ली की जनता के सामने खुला है। और इसी के साथ ही जहां पिछले दिनों लगातार हंगामा किया गया था BJP के द्वारा नई आबकारी नीति को लेकर के, तो पहले तो Arvind Kejriwal और aam aadmi party सरकार यही कह रही थी कि नई शराब नीति में कोई घाटा नहीं है, बल्कि ये तो और भी ज्यादा मुनाफा देगा और इसी के साथ ही राज्य के राजस्व में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। लेकिन जैसे ही ये नई शराब नीति पिछले साल लागू हुई, एक साल भी इस शराब नीति को नहीं हुआ और देखने को मिला कि कितनी ज्यादा तादाद में दिल्ली के राजस्व को खामियाजा भुगतना पड़ा, भारी तादाद में नुकसान हुआ और इसको जांच किया गया तो इसमें Manish Sisodia संग aam aadmi party के भी लोग दोषी पाए, जिसके बाद सितंबर से इस नई आबकारी नीति को बंद करके एक बार पुरानी जो आबकारी नीति थी दिल्ली की, उसी को बहाल कर दिया गया है। और इस समय दिल्ली में DTC बसों को लेकर के जो घोटाले का मामला सामने आया है, इसको भी लेकर के अब दोनों पार्टी आमने सामने हो गई है और इसको लेकर के राजनीति एक बार फिर से तेज हो गई है। आपकी इस खबर पर क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।